हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Vyanjan Vatika Rasoi में। आज हम बनाएँगे समर स्पेशल आठ प्रकार के मिल्कशेक और छः प्रकार की लस्सी। तो स्टार्ट करते हैं मिल्कशेक बनाना। मिल्कशेक बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक लीटर दूध, आधा कप बादाम कटा हुआ, आधा कप काजू कटा हुआ, आधा कप पिस्ता कटा हुआ और इलायची आठ दस, शक्कर ढाई सौ ग्राम। अब सबसे पहले हम ढाई सौ ग्राम शक्कर लेके उसमें इलायची दाना डालकर पाउडर बना लेंगे और जो हमने पाउडर तैयार किया है उसको हम दूध में मिक्स कर लेंगे, क्योंकि हम आठ प्रकार के मिल्क शेक बना रहे हैं, इसलिए एक बार में इकट्ठा दूध तैयार करेंगे। सबसे पहले बनाएँगे बनाना मिल्क शेक। इसके लिए हमने एक बनाना लिया है और उसमें शक्कर और इलायची वाला एक ग्लास दूध डाल दिया है। अब हम इसमें आधी चम्मच शहद डालेंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे। ये हमारा बनाना मिल्क शेक रेडी है। अब हम इसको डेकोरेट करेंगे। इसके लिए सबसे पहले हमने आइस डाला है, उसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं। कटा हुआ बादाम, कटा हुआ काजू और कटे हुए पिस्ते से हमने इसको डेकोरेट कर दिया है। ये हमारा बनाना मिल्क शेक रेडी है। अब हम बनाएँगे चीकू मिल्क शेक। इसके लिए हमने चीकू लिया है, छील कर कट कर लिया है। ग्राइंडर जार में चीकू डालिए, उसमें एक ग्लास शक्कर और इलायची वाला दूध डालिए। अब हम उसको ग्राइंड कर लेंगे। ये हमारा चीकू शेक रेडी हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे आइस, थोड़ा सा आइस डालिए, इसके ऊपर फ्रेश क्रीम। अब ड्राई फ्रूट्स से डेकोरेट कर देंगे। ये चीकू मिल्कशेक रेडी हो गया। अब हम बनाएँगे एप्पल मिल्कशेक। इसके लिए हमने एक एप्पल छीलकर काट लिया है। अब उसमें शक्कर इलायची वाला दूध डालेंगे एक ग्लास और उसको ग्राइंड कर लेंगे। अब हमने इसमें डेकोरेट करने के लिए आइस डाला है, उसके ऊपर फ्रेश क्रीम और ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर दिया है। थोड़े से एप्पल के कटे हुए टुकड़े डालकर सर्व कीजिए। अब हम बनाएँगे mango milkshake. Mango milkshake के लिए हमने एक मैंगो लिया है, उसको छील कर कट कर लिया। ग्राइंडर जार में डालिए, उसमें शक्कर इलायची वाला मीठा दूध एक ग्लास डालेंगे और उसको ग्राइंड कर लेंगे। अब हम इस मिल्क शेक को डेकोरेट करेंगे। इसके लिए कटे हुए आम, थोड़ा सा आइस डालेंगे, उसके ऊपर फ्रेश क्रीम और ड्राई फ्रूट से डेकोरेट करेंगे।
ये हमारा मैंगो मिल्कशेक रेडी हो गया है। एक मैंगो स्लाइस से डेकोरेट कर दिया। अब हम चॉकलेट मिल्कशेक बनाएँगे। इसके लिए हमने दो चम्मच चॉकलेट क्रश करके लिए उस आधा कप गर्म दूध में भिगो दिया था। अब हम उसमें एक गिलास शक्कर इलायची वाला दूध डालेंगे, उसके बाद ग्राइंड कर लेंगे। अब हम ये हमारा चॉकलेट शेक तैयार हो गया है। अब इसके ऊपर से हम क्रश की हुई चॉकलेट डाल देंगे थोड़ी सी, फ्रेश क्रीम डालेंगे और ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर देंगे। ये हमारा चॉकलेट मिल्क शेक रेडी है। एक साइड में आप चॉकलेट का पीस लगा सकते हैं। अब हम बनाएँगे मेलन मिल्क शेक। इसके लिए हमने एक कप कटा हुआ मेलन लिया हुआ है। अब इसको ग्राइंडर जार में डालेंगे और इसमें शक्कर और इलायची वाला मीठा दूध एक गिलास डालेंगे। अब हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। ये हमने ग्राइंड कर लिया है। मेलन मिल्क शेक रेडी हो गया है। अब हम इसको डेकोरेट करेंगे। डेकोरेट करने के लिए सबसे पहले आप आइस डाल दीजिए, उसके बाद फ्रेश क्रीम, कुछ कटे हुए टुकड़े मेलन के और ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर देंगे। अब हम बनाएँगे कॉर्नफ्लेक्स मिल्क शेक। इसके लिए हमें चाहिए आधा कप कॉर्नफ्लेक्स, दो चम्मच मेल्ट की हुई चॉकलेट और एक ग्लास शक्कर इलायची वाला दूध। ये सारी चीज़ें हम ग्राइंडर जार में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। अब हम एक ग्लास लेंगे और ग्लास को चॉकलेट सिरप से डेकोरेट करेंगे। उसके ऊपर कॉर्नफ्लेक्स मिल्क शेक डालेंगे और उसमें पहले थोड़ा सा आइस डालिए, उसके बाद कॉर्नफ्लेक्स के टुकड़े और ऊपर से ड्राई फ्रूट्स डालिए, फ्रेश क्रीम थोड़ा सा और चॉकलेट सिरप से डेकोरेट कर देंगे। ये हमारा कॉर्नफ्लेक्स मिल्क शेक रेडी हो गया है। ये हमारे सारे मिल्क शेक रेडी हो गए हैं। अब हम बनाएँगे छः प्रकार की लस्सी। सारी लस्सी एक साथ बनाने के लिए हमने पहले तैयार कर लिया। इसके लिए कर्ड चाहिए होगा एक किलो, शुगर 400 ग्राम, मिल्क 200 ग्राम, टूटी फ्रूटी एक चम्मच, आधा कप बादाम कटी हुई, चिरौंजी आधा कप, आधा कप पिस्ता कटा हुआ, आठ दस पीस इलायची के। अब हम सबसे पहले दही में दूध को मिक्स करके एक लीटर दही में हमने 200 ग्राम दूध मिक्स किया है और चीनी और इलायची को हमने पीस लिया है, पीस कर पाउडर बना लिया। अब हम चीनी को मिक्स कर देंगे, थोड़ा थोड़ा मिक्स करके आप मिलाते जाइए जिससे अच्छे से मिक्स हो जाए। अब हम सबसे पहले बनाएंगे प्लेन लस्सी। इसके लिए एक गिलास दही में जो हमने शक्कर और इलायची पाउडर मिक्स किया था, तो एक गिलास दही ले लेंगे, इसको हम ग्राइंड कर लेंगे।
अब हमने ग्राइंड कर लिया। ये फ्रेश दिया, दही हमने यूज़ किया है। अब हमारा मिक्स कर लिया। अब हम इसको ग्लास में डाल देंगे और इसको ड्राई फ्रूट से ये कलौंजी डालिए। ये दही में बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है इनका, इसलिए हमने इसका यूज़ किया है। और टूटी फ्रूटी और जो भी आपको ड्राई फ्रूट पसंद हो उससे डेकोरेट कर सकते हैं। ये हमारा हो गया है। अब हम बनाएंगे बनाना लस्सी। इसके लिए एक बनाना लिया है, उसको छीलकर बारीक कट कर लिया। अब ग्राइंडर जार में डालेंगे और शक्कर और इलायची वाला एक ग्लास दही डालेंगे। अब हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करके ये ग्लास में डाल दिया। अब इसको डेकोरेट करेंगे। इसके लिए सबसे पहले आइसक्रीम, वनीला आइसक्रीम डाला हमने एक चम्मच। उसके ऊपर ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर लीजिए। ड्राई फ्रूट में आप कोई भी जो आपको पसंद हो वो ले लीजिए। मैंने कलौंजी, बादाम, पिस्ता और काजू डाला है। अब हम बनाएंगे एप्पल लस्सी। एप्पल लस्सी के लिए एक एप्पल हमने छीलकर काट लिया है। उसमें एक गिलास शक्कर और इलायची वाला दही डालकर ग्राइंड कर लिया है। ये हमने ग्लास में खा डाल दिया। अब हम इसको डेकोरेट करेंगे। डेकोरेट करने के लिए वनीला आइसक्रीम, उसके ऊपर थोड़े से एप्पल के टुकड़े कटे हुए और बाकी के ड्राई फ्रूट्स, बारीक कटे हुए पिस्ता, बादाम, चिरौंजी और काजू से डेकोरेट कर लेंगे। थोड़ी सी टूटी फ्रूटी भी डालेंगे। अब हम बनाएंगे मैंगो लस्सी। मैंगो लस्सी के लिए एक मैंगो लिया है, छीलकर काट लिया है। ग्राइंडर जार में डालिए और एक गिलास दही डालेंगे, शक्कर और इलायची वाला, और ग्राइंडर जार में डालकर ग्राइंड कर लेंगे मिक्सर में। अब एक ग्लास में डालिए इस लस्सी को, उसके ऊपर थोड़ी सी आइसक्रीम डालेंगे, एक चम्मच आइसक्रीम, प्लेन आइसक्रीम आप कोई भी डाल सकते हैं जो फ्लेवर आपको पसंद हो। उसके ऊपर चिरौंजी डालिए और टूटी फ्रूटी, बादाम कटी हुई और कटा हुआ पिस्ते से डेकोरेट कर दिया। अब हम बनाएंगे ये थोड़े से मैंगो से भी इसको डेकोरेट कर दीजिए तो काफ़ी सुंदर दिखेगा। अब बनाएंगे चॉकलेट लस्सी। चॉकलेट लस्सी बनाने के लिए हमने दूध में, गर्म दूध में दो चम्मच चॉकलेट को क्रश करके मेल्ट कर लिया है। अब एक ग्लास दही, शक्कर और इलायची वाला लेंगे, उसमें मेल्ट की हुई चॉकलेट डालेंगे और दो बूंद वनीला एसेंस डाला है। अब इसको ग्राइंडर जार में डालकर सभी चीज़ों को ग्राइंड कर लेंगे।
ग्राइंड करने के बाद हम इसको डेकोरेट करेंगे। एक खाली ग्लास को पहले हमने चॉकलेट सिरप से डेकोरेट कर लिया है। अब इसके ऊपर डालेंगे चॉकलेट लस्सी। देखिए कितना ब्यूटीफुल ग्लास दिख रहा है। अब इसमें चॉकलेट लस्सी हमने डाल दी है। अब इसको डेकोरेट करेंगे थोड़ी सी आइसक्रीम से, फिर ड्राई फ्रूट से और उसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा चॉकलेट सिरप। ये हमारी ब्यूटीफुल सी चॉकलेट लस्सी रेडी हो गई है। अब बनाएँगे बादाम पिस्ता लस्सी। बादाम पिस्ता लस्सी के लिए थोड़े से हमने बादाम लिए हैं और पिस्ता लिए हैं, दो दो बड़े चम्मच ले लिए और एक ग्लास दही, शक्कर और इलायची वाला लिया है। अब हम इन सभी चीज़ों को डालकर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे। ये हमारी बादाम पिस्ता लस्सी रेडी हो गई है। अब हम इसको ग्लास में डालेंगे, उसमें थोड़ा सा आइसक्रीम डालेंगे और ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर देंगे। यदि आप चाहें तो दो घंटे इसको बादाम और पिस्ता को भिगोकर छिलका निकाल कर भी यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर आइसक्रीम डाला है और बाकी ड्राई फ्रूट से अच्छे से हमने इसको डेकोरेट कर दिया है। थोड़ी सी केसर डाल दीजिए। ये हमारी बादाम पिस्ता लस्सी रेडी हो गई है। ये देखिए छः प्रकार की लस्सी हमने कितने कम समय में तैयार कर ली है। है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।